चले बच्चा देखिए क्वेश्चन नंबर स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 और पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है। Find the nature of the root of the following quadratic equation. हमें इसके नेचर ऑफ द रूट निकालने हैं। If the real root exist find them three x square, और अगर हमें रियल रूट हैं अगर इसके तो हमें वो ढूँढने भी हैं, तो फाइंड देम, तो ढूंढिए। इक्वेशन क्या है, three x square minus four under root three x plus four बराबर जीरो। ठीक है, चलो देखो सॉल्यूशन करते हैं। Solution nature of the root check करने के लिए हम क्या करते हैं बेटा, डी की वैल्यू निकालते हैं, डी चेक करते हैं, मतलब डिस्क्रिमिनेंट चेक करते हैं, और डिस्क्रिमिनेंट से हमें ये पता चल जाता है कि रियल रूट आने हैं या इमेजिनरी रूट आने हैं या इक्वल रूट आने हैं। तो ये चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, डी को फाइंड आउट करेंगे, और डी के लिए हम क्या करेंगे, गिवन इक्वेशन को देखेंगे। So the given equation, the given equation is in the form, in the form of ax square plus bx plus c बराबर जीरो। हमें किसमें दे रखी है, एक a x square plus b x plus c के बराबर की फॉर्म में दे रखी है। तो where, where x is sorry where a, हमें क्या लिख देंगे, ए की वैल्यू लिखें, वेयर ए बराबर तीन दे रखा है, बी बराबर माइनस चार अंडर रूट तीन दे रखा है, ठीक है, और सी बराबर हमें चार दे रखा है। तो ये वैल्यू हम किससे चेक करेंगे, डी से। तो डी की, डी को क्या होता है, डी का मान b square minus four a c होता है। बी, बी क्या है हमारे बेटा, माइनस का चार अंडर रूट तीन का square minus four into a, a का मान कितना है बेटा, यहाँ पे देखोगे आप तीन है गुणा चार, ठीक है। अब देखो इसका स्क्वायर, चार का स्क्वायर हो गया सोलह, है ना, गुणा और तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा तीन, माइनस चार चौक सोलह गुणा तीन। देखो दोनों बराबर आ रहे हैं, इसका मतलब क्या हो गया, जीरो हो गया, यानी वैल्यू क्या हो गई दोनों, जीरो हो गई। तो डी का मान क्या आ गया, जीरो। क्योंकि डी हमारा बराबर है जीरो के, इसलिए, इसलिए क्या होगा बेटा, इसलिए the equation, the equation has two equal, equal real roots, ठीक है। तो the equation has two equal real root, दो इक्वल रियल रूट होंगे इक्वेशन के, ठीक है। अगर हमारे दोनों ये क्या आ गया, डी का मान जीरो आ जाता है तो, और डी का मान हमारा जीरो आ रहा है, है ना।
चलो बहुत अच्छी बात है, जीरो आ रहा है तो इस, क्योंकि जीरो आ रहा है तो हमें क्या है, हमें थोड़ा सा और मौका मिलेगा क्वेश्चन को सॉल्व करने का। और जब मौका मिलेगा तो क्या होगा, दिमाग की एक्सरसाइज होगी। और जितनी ज़्यादा एक्सरसाइज करोगे बेटा उतना ही ज़्यादा मजा आएगा, उतना ही ज़्यादा ना अच्छा लगेगा, और आपको क्वेश्चंस करने में जो मजा आएगा ना वो समझ लो बहुत मजा देगा। देखो अब आपके इसके क्या करना है, आपको गुणनखंड करने हैं। देखो गुणनखंड मतलब फैक्टराइजेशन करना है। अब फैक्टराइजेशन के लिए क्या करते हैं, हमने मैंने बताया था, पहले हम करते हैं क्या, ए और सी का गुणा करते हैं। ए और सी कितना हो गया, देखो चार तिया बारह, चार तिया बारह, ये तो गुणा करने पे बारह आना चाहिए, यानी चार अंडर रूट तीन का कुछ ऐसा सोचो, आप कुछ ऐसा सोचिए कि गुणा करूं तो बारह आए और जोड़ूं तो चार अंडर रूट तीन आए, गुणा करूं तो बारह आए, जोड़ूं तो चार अंडर रूट तीन आए। तो ऐसा सोचने के लिए हम थोड़ा सा जाते हैं किसमें, एक अलग बोर्ड में। देखो ऐसा सोचते हैं हम, हमें लाना है कितना, हमें लाना है चार अंडर रूट तीन, है ना। दिमाग दौड़ाओ जल्दी से, जल्दी से दौड़ाइए, दिमाग दौड़ाइए। अगर देखो मैं बात करूं दो अंडर रूट तीन गुणा दो अंडर रूट तीन, अगर मैं ऐसा करूं तो ये हो गया चार, ये हो गया तीन, ये हो गया बारह, बारह आ गया भाई, बारह आ गया। और इन दोनों को मैं जोड़ दूं तो चार अंडर रूट तीन आ जाएगा, चार अंडर रूट तीन आ गया, वही तो मुझे चाहिए भाई। यहाँ प्लस के ले लो या माइनस के ले लो, तो यहाँ माइनस का चाहिए तो दोनों माइनस के ले लेना, दोनों माइनस के ले लो, क्या समस्या है, कोई समस्या भैया ना ही, बिल्कुल नहीं, कोई समस्या नहीं। तो देखो क्या लिखेंगे, तीन एक्स स्क्वायर माइनस दो अंडर रूट तीन एक्स माइनस दो अंडर रूट तीन एक्स प्लस चार बराबर जीरो। ठीक है, अब बताओ, अब यहाँ कोई समस्या हो किसी को तो नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से तो कोई भी समस्या है ना। तो यहाँ से क्या करो बेटा, देखो तीन कॉमन ले लो, क्या कर लो, तीन कॉमन ले ले, तीन कॉमन ले लें, क्या करें बताओ, तीन कॉमन ले लो या अंडर रूट तीन कॉमन ले लो, अंडर रूट थ्री कॉमन ले लेते हैं। अंडर रूट तीन कॉमन लिया, देखो यहाँ से हमने, है ना, अंडर रूट थ्री या थ्री क्या कॉमन ले सकते हैं बताओ जल्दी से। भाई अंडर रूट तीन ले लेंगे, ये अंडर रूट तीन अंडर रूट तीन हो जाएगा, तो अंडर रूट तीन एक्स कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे बचेगा मेरे पास एक्स, कौन सा एक्स नहीं बचेगा, सिर्फ अंडर रूट तीन एक्स बचेगा, अंडर रूट तीन एक्स बचेगा, और यहाँ बचेगा बेटा देखो क्या, यहाँ बचेगा हमारे पास दो, सिर्फ दो बचेगा, है ना। अब यहाँ से एक काम करो, यहाँ से आप ले लो माइनस का दो कॉमन, तो यहाँ क्या बचेगा, अंडर रूट तीन एक्स माइनस दो बराबर जीरो, है ना। अब देखो अंडर रूट तीन एक्स माइनस दो अंडर रूट तीन एक्स माइनस दो बराबर ज़ीरो। अब एक बार इसको बराबर ज़ीरो के रख दो, एक बार इसको बराबर ज़ीरो के रख दो, तो यहाँ x बराबर क्या मिलेगा, दो बटे अंडर रूट तीन, है ना, और यहाँ भी x बराबर क्या मिलेगा, दो बटे अंडर रूट तीन। तो ये आपके क्या आ गए, दोनों इक्वल रूट आ गए। देखो क्या आ गए निकल के, इक्वल roots आ गए। इक्वल रूट मतलब आपका दो रियल रूट आए और इक्वल भी आए, रियल भी आए और इक्वल भी आए। देखो इमेजिनरी नहीं है ये, है ना, हमारे क्या है, इमेजिनरी तो बिल्कुल भी नहीं है। तो क्या है ये, रियल रूट है। और रियल रूट देखो अंडर रूट तीन का अगर ऊपर नीचे गुणा कर दोगे वैसे भी कर सकते हो, और ना ऐसे छोड़ोगे तो ऐसे भी चलेगा, दो अंडर रूट तीन, है ना, दो अंडर रूट तीन। या फिर जैसे कि अंडर रूट तीन की वैल्यू आप पढ़ोगे 1.34 या 1.1.34 ही होती है, तो वो रखोगे तब भी आपका डिवाइड करोगे तब भी, मतलब कहने का मतलब वैल्यू आपकी पॉजिटिव ही आनी है, पॉजिटिव और नेगेटिव कोई भी आ सकती है, लेकिन आएँगे तो रियल रूट ही, है ना, इमेजिनरी नहीं आएँगे। क्या आएँगे बेटा, रियल रूट आएँगे। तो रियल रूट आ गए, ठीक है, है ना, समझ आ गई बात। आंसर हो गया हमारे दोनों, तो ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन सही होगा हमारा सी वाला, सी वाला ऑप्शन हमारा एकदम राइट आंसर होगा। दो, दो इक्वल रियल roots, दो इक्वल रियल roots आएँगे जब, कब आएँगे, जब हमारा डी का मान क्या है, बराबर जीरो के। जब डी का मान बराबर जीरो के आएगा, जब जब मान हमारा डी का जीरो के बराबर होगा तो रूट हमेशा समान होंगे, बिल्कुल समान होंगे। भैया इन मंत्रों को याद कर लो, ठीक है, ताकि कोई समस्या ना हो एग्जाम में। अगर डायरेक्टली पूछ लिया जाए ऑब्जेक्टिव में कि बताइए डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू अगर जीरो होती है तो रूट कैसे होंगे, या बताइए डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू अगर ग्रेटर देन जीरो होती है तो बताइए रूट के नेचर कैसे होंगे, या बताइए डिस्क्रिमिनेंट जीरो की वैल्यू अगर जीरो से छोटी होती है तो रूट कैसे होंगे, है ना। यही एग्जाम में पूछ सकता है एज ऑब्जेक्टिव, यानी एक नंबर में। तो एक नंबर में पूछे चाहे आधा नंबर, हमें तो पाने हैं पूरे के पूरे नंबर, ठीक है, एक भी नहीं नंबर छोड़ेंगे, कोई नंबर नहीं छोड़ने वाले। देखो प्रैक्टिस करने के लिए जल्दी से ज्वाइन कर लो invictaa, ठीक है, invictaa ज्वाइन कर लो और ढेर सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, करेंगे हर जगह मैं ही मिलूँगा आपको नाइन्थ टेंथ के मैथ में। मैथमेटिक्स पढ़ेंगे हम आप रवि सर के साथ, और हम हर क्वेश्चन ऐसे करेंगे जैसे कि क्या होगा, दिमाग की एक्सरसाइज। तो एक्सरसाइज करनी है ना तो मैथ उठा लो और मेरे साथ बस एक्सरसाइज करो। एक्सरसाइज करोगे तो देखो तंदुरुस्त रहोगे। कहते हैं ना योगा करना है, तो योगा मत करो, एक्सरसाइज करो। किसकी, दिमाग की। और दिमाग की एक्सरसाइज करो या आप पूरे शरीर की एक्सरसाइज करो, लगभग बराबर है, ठीक है। जैसे कहते हैं ना कि भाई हार्ड वर्क करना है कि स्मार्ट वर्क करना है, तो बच्चे चूज करते हैं स्मार्ट वर्क। हार्ड वर्क तो लेबर वाला काम हो गया है ना, तो लेबर वाला काम तो नहीं करना है, तो स्मार्ट वर्क कैसे करोगे, दिमाग से ही करोगे, और जितना ज़्यादा दिमाग दौड़ाओगे उतना ही अच्छा काम भी कर पाओगे, ठीक है बेटा।